Bluetooth se app kaise bheje, यानी आपके जो ये फ़ोन है, फ़ोन में Bluetooth है, Bluetooth से एप्लीकेशन कोई भी एंड्रॉयड app kaise bheje Dusre mobile me, या फिर Bluetooth से जो है app या फिर कोई भी अदर APK file जो है कैसे दूसरे mobile में भेज सकते हैं, या फिर किसी laptop में, ये laptop है तो laptop में भी भेज सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा, हमें जो है मोबाइल का Bluetooth ऑन करना है। तो हमने यहाँ पर Bluetooth जो है यहाँ पर ऑन कर रखा है और उसके बाद laptop का जो है हम Bluetooth ऑन करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर जो है हमने ऑन कर रखा है। उसके बाद यहाँ पर add Bluetooth in other device पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे Bluetooth पे क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से ये ओपन हो जाएगा। तो हमें क्या है, ये देखिए यहाँ रेडमी शो कर रहा है। तो हम पहले यहाँ पर ये राम जी है, इस पर पेयर करने के लिए मोबाइल से पेयर करेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। देखिए बोल रहा है पेयर विथ राम जी, तो यहाँ पर ये पिन आ गया, तो हम यहाँ यस कर देंगे और इसको भी पेयर पे क्लिक कर देंगे। तो कनेक्शन देखिए यहाँ पर जो है सक्सेसफुल हो चुका है। ठीक है, रेडमी कनेक्टेड हो गया है, हमारा laptop और ये मोबाइल जो है कनेक्ट हो गया Bluetooth से। अब हमें इस मोबाइल से app भेजना है इस laptop में। आप चाहे तो किसी अदर mobile में भी भेज सकते हैं, मतलब Bluetooth से मैं आपको एक बार बता दूंगा तो आप जो है भेजना जान जाएंगे। तो अभी हमें क्या करना है भाई, अभी जो है हम एप्लीकेशन भेजेंगे। तो ये laptop में रिसीव फाइल पर क्लिक करते हैं, वेटिंग फॉर एक कनेक्शन बोल रहा है यहाँ पे देखिए। तो अभी हम क्या करेंगे, हम mobile में जाएंगे, जो भी हमें फ़ाइल भेजनी है। तो मान लीजिए हमें यहाँ जा रहे हैं और फाइल मैनेजर में इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारी जो फाइल है APK file, ये इधर है, यहाँ पर ये फाइल है, APK file है, यानी कि एंड्रॉयड app है। इसको हम सेंड पर क्लिक करेंगे और Bluetooth पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे Bluetooth पे क्लिक करेंगे, ये दिखा रहा है राम जी, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा laptop में जो है app आ रहा है। इस मोबाइल से laptop में हम Bluetooth के ज़रिए जो है app भेज रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये कितने एमबी का है, बारह एम बी, साढ़े बारह एम बी के आसपास ये app. तो यहाँ पर दोस्तों ये देखिए हमने जो है एक मोबाइल से ये app जो है laptop में भेज दिया है Bluetooth के ज़रिए। ये था तरीका Bluetooth se app भेजने का laptop में या फिर किसी मोबाइल, किसी अदर mobile में भेजने का। तो ये देखिए हमारा जो है यहाँ पर सेंडो के लोकेशन भी हम यहाँ से देख सकते हैं, ये ब्राउज करेंगे तो यहाँ पर जो है हमें बता देगा कहाँ पर, इसको ओके भी कर सकते हैं। तो हमने देखा कि इस मोबाइल से हमने जो है Bluetooth के ज़रिए app भेजा और आ, मेरे दोस्त ने पूछा था कि शेयर it जो है कैसे भेज सकते हैं Bluetooth के ज़रिए। तो इस तरह से आप शेयर it को भी भेज सकते हैं दूसरे किसी mobile में Bluetooth के ज़रिए। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पर देखिए मैंने इसको आसानी से कैसे भेज दिया। आप सोचेंगे ये तो मतलब फ़ाइल से भेजा है, APK file, तो आप कैसे कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों एक जो है ये एप्लीकेशन है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। आप प्ले स्टोर से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसको डाउनलोड करने के बाद आप किसी भी ऐप का अपने मोबाइल में जो भी बैकअप है उसको ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए मैंने व्हाट्सअप का लेना है तो व्हाट्सअप पे क्लिक किया, उसके बाद इस बैकअप पे क्लिक करेंगे तो ये अब हमारा जो है व्हाट्सअप है इसका बैकअप हमें मिल जाएगा, यानी कि APK file मिल जाएगा और फाइल स्टोर में हो जाएगा। तो यह चलिए देखते हैं कहाँ पर स्टोर होता है ये फाइल। तो हमने फाइल खोलना है मोबाइल का, जो भी फाइल एक्सप्लोरर है उसको खोलेंगे और फाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये ऐप बैकअप रिस्टोर पे क्लिक करेंगे तो ये आर्चिव दिख रहा है, आर्चिव पे क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ पर व्हाट्सअप भी आ गया। इसके पहले सिर्फ यही था। अभी इसको व्हाट्सअप को भी ऐसे इस पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट हो जाएगा और उसके बाद से सेंड पर क्लिक करेंगे, फिर Bluetooth पे क्लिक करेंगे और Bluetooth के ज़रिए जो तो हम इस laptop में इसको फिर से भेज सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है किसी भी ऐप को किसी दूसरे मोबाइल में Bluetooth के जरिए भेज सकते हैं। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। ऐसे आप Bluetooth से किसी भी फ़ोन में ऐप भेज सकते हैं, एंड्रॉयड ऐप भेज सकते हैं, शेयर it भेज सकते हैं, किसी laptop में भेज सकते हैं। और उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दूसरों को, ताकि वो भी अपने मोबाइल से Bluetooth के जरिए कोई भी एप्लीकेशन जो है किसी मोबाइल में या फिर laptop में भेजना सीख।